अज हम एक निया मेतर्ड सीखने वाले हैं String Class का ये Replace Method एक Non-Static Method है और इस Replace Method में हमें एक Old Character स्सप्लाई करना है और Second Argument एक New Character basically replace bullet है कि जिस target string पर आप replace call करोगे उसके given old character को हम लोग इस new character से replace कर देंगे यानि कि आपके target string में old character जितनी बार अकर हो रहा होगा उन सभी जगे पर हम ये new character place कर देंगे और आपको एक नया string produce करके return करेंगे तो एक जो नया string produce होगा और वो हमें return हो जाएगा replace method हमारे original string में कोई भी change नहीं कर सकता है वो एक नया string produce करता है जिसमें वो changes आपको reflect होगे क्योंकि string objects are immutable तो इसे एक example के थूँ हम समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास एक string variable है जिसे मैंने एक string constant value java assign किया हुआ है now हम लोग यहाँ पर एक string variable यानि के result नाम का string variable create करते हैं हम target string पर replace यह जो method है इसे हम call करेंगे और replace में हमें याद से दो characters पास करने हैं एक वो character जिससे replace करना है second वो character जिससे हमें इस character value को replace करना है suppose हमने कहा o तो जहाँ जहाँ पर हमारे target string str में target string str में जहाँ जहाँ पर यह old character value is found होगा वहाँ वहाँ पर o यह value replace हो जाएगी तो अब हमें इससे एक resultant string value return होगा हम उस result string value को एक result string variable में हमने hold कर लिया है और now इन दोनों strings को मैं print करके दिखाना चाहता हूँ कि जो original string value str है वो तो वैसे ही है और यहाँ पर इनको आपस में compare भी करेंगे जिससे कि आपको पता चलना चाहिए कि यह replace method है उसने original string में कोई change नहीं किया है और एक fresh new string हमें create करके return किया हुआ है तो जो नया result string होगा वो क्या होगा जो वो क्योंकि जहाँ जहाँ a था वहाँ पर क्या replace हो गया उसके जेगे a की जेगे o तो यहाँ पर हम यह c.java है इसमें मैंने class c define किया now अब हम लोग c.java example को compile करते हैं और हम इस c class को run करेंगे तो जो original string है उसमें कोई change नहीं हुआ है एक नया string produce हुआ है उस नया string में आपने देखा हमने previous character a को replace कर दिया है और आप देख सकते हैं एक fresh new string create हुआ है इस example को मैं आपको दुबारा run करके दिखाता हूँ imagine अगर हमने जो character supply किया है यानि कि जो character से replace करना है वो भी a है तो replace बोलता है आपने तो वही same character दे दिया है ऐसा करने पड़ तो मैं कोई change नहीं कर पाऊँगा क्योंकि वो तो अलड़ी a है तो इस तरह से replace बोलता है कि मैं आपको वही original string जिस पर आपने replace call किया return कर दूँगा ऐसा होने पर आप यहाँ experience करेंगे कि यह दोनों variable एक ही string को point करते है और इस तरह से यह value हमें true return होगा तो मैंने यहाँ पर एक और trial करके दिखाया आप लोगों को पहले हमने O के साथ करके दिखाया था मैं statement को comment कर देता हूँ और अब हम लोग जो character value है वहाँ पर हमने same character लिखा हुआ है हम example c को दोबारा try करते है मैंने compile किया और now हम code को run करेंगे आप देख सकते हैं कि कोई change हुआ ही नहीं इसलिए उसने हमें original string ही return किया और इस तरह से str aries दोनों string variable एक ही string object को point कर रहे हैं और इसलिए उनका comparison का result true आया तो यहाँ पर हम लोग उने देखा कि replace method कैसे work करता है next video में मैं आप लोगों को replace का एक और version देखाऊंगा